जय हिंद, मैं Navin Kumar Singh, director platform education centre private limited Patna. जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे हैं कि बिहार एसएससी का डेट फॉर्म भरने का एक्सटेंड कर दिया गया है। निश्चित रूप से एक्सटेंड करने की ज़रूरत थी और इसके लिए आयोग को धन्यवाद कहना चाहेंगे कि स्टूडेंट के इस महत्वपूर्ण डिमांड को आपने माना। एक्चुअली मैं अभी लगातार सर्वर डाउन होने के कारण से स्टूडेंट को लगातार ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनाने में, एनसीएल बनाने में, जाति आय निवास प्रमाण पत्र बनाने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था और लगातार हर अंचल में, अंचल कार्यालय में, बोर्ड तक में लगातार स्टूडेंट की उपस्थिति बहुत अधिक संख्या में बनी रहती थी और हमेशा तनाव की स्थिति बनी हुई थी कि अंतिम डेट आने वाली है, अभी तक स्टूडेंट फॉर्म नहीं भर पाए हैं। तो निसंदेह जो भी ऐसी परेशानियों का सामना जो भी स्टूडेंट कर रहे थे उनको एक बहुत बड़ी राहत महसूस हो रही होगी। और इस मामले में हम ये भी कहना चाहेंगे कि तीन चार दिन पहले ही एक वीडियो बना करके इस मुहिम को आगे बढ़ाने की कोशिश किए थे, आयोग से डिमांड करने का प्रयास किए थे कि स्टूडेंट के इस जायज मांग को निश्चित रूप से सुना जाए। और इसमें कई सारे टीचर्स भी शामिल थे, रहमान सर वीडियो बनाए, इसके अलावा छात्र नेता दिलीप देखे लगातार आवाज़ उठाते रहे, इसके अलावा सादाब मलिक पत्रकार और कई भी पत्रकार लगातार इस मुद्दे को उठाते रहे, जिसके कारण से हमको लगता है कि आयोग को झुकना पड़ा। इसके अलावा भी देखेंगे कि हिंदुस्तान पेपर, भास्कर, लगभग सारे पेपर में इस बातों को गंभीरतापूर्वक रखा गया था। तो इसके अलावे भी एक महत्वपूर्ण मुद्दा जो कि रह गया है बिहार एसएससी के संदर्भ में कि एक बार स्टूडेंट को EDIT का करने का OPTION जरूर मिलना चाहिए, क्योंकि हजारों ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको कि विभिन्न कारणों से जिनका फॉर्म भरने में गलती हुई है और सैकड़ों फोन हम लोगों को भी आते हैं कि सर इसमें आ, क्या करनी चाहिए। एक्चुअली में आयोग थोड़ा सा भी इस मामले में सुनवाई नहीं कर रही है और लड़के फ़ोन करते हैं तो उसका जवाब नहीं मिलता है। और आज तो बहुत सारे बच्चे गए थे लेकिन शनिवार रविवार के कारण से ऑफिस आयोग का बंद था। तो चूंकि हम पहले भी इसकी चर्चा कर चुके हैं कि कई बार ऐसा देखा गया है कि बोर्ड के द्वारा अगर गलतियां हो जाती है तो उसको दूसरे दिन पेपर में बाजाबता निकाल करके एक नोटिस अपनी भूल को सुधार करने की कोशिश करते हैं या सुधार लेते हैं। लेकिन अगर स्टूडेंट से इस तरह का परेशानियां हुई है तो उनको भी एक बार मौका मिलना ही चाहिए। इसलिए तमाम यूट्यूब पर पढ़ाने वाले टीचर, पत्रकार और मीडिया बंधु जो भी हैं, जो स्टूडेंट के इस गंभीर मुद्दे को अगर उठा सकते हैं तो एक बार आवाज़ फिर से इसको इसको लेकर के भी उनको देनी चाहिए, आवाज़ उठानी चाहिए, जिससे कि जो परेशानी में पड़े हुए स्टूडेंट हैं उनको बहुत हद तक राहत मिल पाए। तो हम दोबारा से आयोग से ये अपील करना चाहेंगे कि स्टूडेंट बहुत ज़्यादा इस मामले में भी परेशान है। जब आपने एक अभी जब एक बात सुन ही ली तो दूसरे बात को भी गंभीरतापूर्वक आपको लेनी चाहिए और एक बार EDIT का OPTION निश्चित रूप से स्टूडेंट को देनी चाहिए। इसके अलावे भी अगर देखा जाए तो बहुत जो स्टूडेंट फॉर्म भर दिए हैं तो उनको भी ये बातें अब समझ में आनी चाहिए कि जिस तरीके से अभी BSSC के थ्रू जो आपका बिहार एसआई का वैकेंसी निकला था, जिस तरीके से पीटी लिया, मेंस लिया और इतना फास्ट रिजल्ट दे करके स्टूडेंट को फिजिकल के लिए भी डेट दे दिया गया, इतने इतना फास्ट, तो उम्मीद करते हैं कि बिहार एसएससी के संदर्भ में भी यही चीज होगी और अक्टूबर नवंबर तक बिहार एसएससी का पहला चरण का एग्जाम हो जाना चाहिए। और जिस तरीके से अब रेलवे का भी देखें कि रेलवे पहली बार इतना फास्ट, तीन चार दिन पहले एग्जाम ही हुआ था और जस्ट की आंसर की जारी कर दी और स्टूडेंट को लेवल फाइव थ्री टू के लिए भी आ, उसका भी एग्जाम का डेट लेवल फाइव का जून के सेकेंड वीक में दे दिया गया। तो अभी जितने भी एग्जाम्स हो रहे हैं तो मैक्सिमम में देखा जा रहा है कि बहुत द्रुत गति से सारा काम उसमें हो रहा है। इसलिए बिहार एसएससी के संदर्भ में दोबारा से हम कहना चाहेंगे कि स्टूडेंट अपने गंभीरतापूर्वक तैयारी करने में लगे, सीरियसली एकदम तैयारी करने में लगे, चूंकि इसका कट ऑफ बहुत हाई रहने की संभावना है, चूंकि मैक्सिमम स्टूडेंट अच्छे अच्छे स्टूडेंट इस, इसके फॉर्म को भरेंगे, तो इसलिए जब तक आप सीरियस नहीं रहेंगे रिजल्ट का आप कैसे होप कर सकते हैं। प्लेटफॉर्म से भी आपका द प्लेटफॉर्म ऐप पर जो स्टूडेंट पटना में नहीं रहते हैं, बाहर रहते हैं, तो उनके लिए एक विशेष सुविधा एकदम मिनिमम फी में दी गई बैच का चार सौ निन्यानवे रुपये मात्र। उसमें मैथ है, रीजनिंग है, साइंस का तीनों पेपर, आर्ट्स का चारों पेपर, करंट अफेयर्स, टोटल 10 सब्जेक्ट की पढ़ाई 10 अलग अलग टीचर के द्वारा कराई जाएगी। पचास रुपया ईच पेपर भी आपका नहीं पड़ा। तो अगर चाहें द प्लेटफॉर्म ऐप को डाउनलोड करके वहां से पैकेज बाय करके आप वहां से कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके अलावे भी अगर आप सारा कुछ पढ़ा हुआ है, दोबारा से पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, चाहे तो सिर्फ आप टेस्ट भी दे सकते हैं। मात्र एक सौ रुपया में बीस टेस्ट डेढ़ सौ क्वेश्चन का विथ डिटेल डिस्कशन आपको द प्लेटफॉर्म ऐप पर मिल जाएगा। इसके अलावा ऑफलाइन क्लासेस अगर करना चाहते हैं तो Musallahpur hat में जहां हमारा सेंटर है प्लेटफॉर्म का, वहां आकर के जस्ट क्लासेस अभी इंट्रोडक्शन चल रहा है, आप कंटिन्यू कर सकते हैं। और प्रत्येक शनिवार को टेस्ट होता है, रविवार को उसका डिस्कशन होता है, तो आप टेस्ट और डिस्कशन में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में इतना ही रखेंगे। धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक। खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए, खूब मन से पढ़ाई कीजिए।